तो हेलो फ्रेंड्स, आप एक बार फिर Infinity Solution Adda में मैं anjalipatel आपका स्वागत करती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, Jai shri krishna। और मैं आज आपको बताती हूँ कि हमारा जो Q W E R T R वाला जो फिफ्थ नंबर का टाइपिंग था इंग्लिश का, I hope आप सभी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे और प्रैक्टिस भी अच्छे से कर रहे होंगे। तो आज मैं आपको बताती हूँ, आपको मैं आ, मतलब कि जल्दी स्पीड टेस्ट के लिए के हिसाब से बताती हूँ कि आप फटाफट लेसन करें। तो जो एट्थ और नाइन्थ नंबर का लेसन है, ये टॉप और आ, मतलब कि जो अपनी होम होम रो है और टॉप रो है, जो मैंने अभी Q W E R T R बताया ना, ये वाला जो लेसन बताया था, तो ये वाला लेसन जो था ये टॉप रो का था और उसके पहले अपन ने जितने लेसन किए वो होम रो के थे, ठीक है। तो अब आपको बहुत अच्छे से जब दोनों बनने लगे हों जैसा मैंने बताया था, उसके बाद आज हम क्या करेंगे, दो लेसनों को मिक्स करेंगे। कौन कौन से? Eight and nine, kick did and सन की। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ आज इंग्लिश का लेसन नंबर सिक्स। तो इसलिए क्योंकि अपन को क्या करनी है, फटाफट टाइपिंग सीखनी है। और तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको पोजीशन बताती हूँ। और ये जो टाइपिंग मैं बता रही हूँ ये होम रो और आ, मतलब कि टॉप रो और होम रो दोनों की मिक्स्ड टाइपिंग है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ। तो इसमें जो लेसन है वो है किक और डिड। इसको कैसे प्रेस करना है मैं आपको बताती हूँ। देखिए, हैंड पोजीशन सेम वही रहेगी जो कि अपनी नॉर्मल रहती है, होम रो पे अपना फिंगर रहेगी। और आपको ये भी पता है कि कौन सी बटन से क्या दबता है। यदि आपने होम और टॉप की अच्छे से प्रैक्टिस की होगी तो आपको बिल्कुल पता है कि किस बटन से कौन सी की प्रेस होती है। तो आपको, मुझे पता है कि बहुत अच्छे से पता होगा कि के आपको पता है कि राइट हैंड की मिडिल फिंगर से के प्रेस होती है, होम पे आप रखते भी हैं इस फिंगर को, ठीक है। तो आपकी के किससे प्रेस होगी, आपकी राइट हैंड के मिडिल फिंगर से। और उसी के जस्ट ऊपर आप आई भी देख रहे होंगे, क्योंकि आपने Q W E R T R वाला लेसन अच्छे से किया होगा तो आपको आई भी पता है। तो आप आई भी देखने की ये है, उसी के जस्ट ऊपर, के के जस्ट ऊपर आई है ये, और वो भी उसी फिंगर से प्रेस होगी, राइट हैंड की आपकी मिडिल फिंगर से आपका क्या होगा कि प्रेस होगी, ठीक है। तो K I K and D I D, तो डी आपको पता है कि ये आपकी लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर की प्रैक्टिस है ये भी, है ना। तो आप क्या करेंगे कि टाइपिंग करेंगे, मतलब कि दोनों हैंड की, मतलब कि दोनों हैंड की आपकी राइट लेफ्ट एंड राइट की दोनों की मिडिल फिंगर की टाइपिंग है, ठीक है। तो आप अच्छे से देखें, के आई के, अभी मैं आपको हाथ उठा के दिखा रही हूँ, देखिए के, एक मिनट सॉरी, के आई के और डी डी आई डी, ठीक है। एक बार मैं आपको कीबोर्ड के अच्छे से कीबोर्ड को दिखाती हूँ, कीबोर्ड आप देख लें और अच्छे से देखें, ठीक है। देखिए ये देखिए मैंने आपको बताया कि राइट हैंड एंड लेफ्ट हैंड की दोनों मिडिल फिंगर से टाइपिंग होगी। के आई के, एक बार और बता दूं आपको, के आई के, क्योंकि के के जस्ट ऊपर रहती आई, ठीक है। उसके बाद डी आई डी, मतलब कि ये है आपकी डी, है ना, D I D, K I K D I D, K I K D I D, K I K space D I D space K I K space D I D space K I K D I D. देखिए फिंगर वहीं लौट रही है ना अपनी होम रो पे, के आई के और डी आई डी। तो आप ये अच्छे से ध्यान रखें, नॉर्मली लेसन है, आप ऐसे ही टाइपिंग करें, के आई के और स्पेस दें D I D, K I K। और इसको टाइपिंग कैसे करना है ये बता देती हूँ अब मैं आपको। आप देखिए अब किसकी ओर, थोड़ा सा अब आप स्क्रीन की ओर देखें कैसे टाइप करना है और कितनी लाइन टाइप करनी है, मैं ये बताती हूँ आपको। कितनी स्पीड से करना है, एक घंटे में ये भी आपको तीन से चार पेज फिल होने चाहिए और जितनी स्पीड से मैं बता रही हूँ उतनी ही स्पीड से टाइपिंग हो तभी आप आगे बढ़ें। K I K D I D, K I K D I D, ठीक है, K I K D I D, D I D, K I K space D I D space K I K। अच्छा एक बात ज़रूर ध्यान रखिएगा, मैं बीच में स्पेस नहीं बोल रही हूँ, लेकिन आपको स्पेस लगाना है। के आई के और फिर I D I D, K sorry D I D, K I K D I D, K I K। और लेसन की आप प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं और इसको बिल्कुल यहाँ तक पूरा भरना है आपको, ठीक है। और उसके बाद सेम सेकेंड लाइन आपको नीचे उसके टाइप करनी है। ये दो लाइन मतलब कि आपको कंटिन्यूअसली, मतलब एक के नीचे एक, आप एक लाइन को ही ये किक और डेड वाली पूरी यहाँ तक फिल करें और उसके बाद जब आपका पूरा एक फिल मतलब पेज में पूरी एक लाइन फिल हो जाए तो फिर आप नेक्स्ट लाइन एंटर करें, ठीक है। तो ऐसे करके आपको चार मतलब तीन से चार पेज एक घंटे में भरने हैं। दूसरा मैं इसका इसी में लेसन बताती हूँ, वो क्या है अपना सन की, S O N K E Y. तो ये भी टॉप रो और आपकी ये वाली रो की प्रैक्टिस है, मतलब कि होम रो की और टॉप रो की दोनों की साथ में प्रैक्टिस है। अब सनकी का क्या है, जैसे हमने मिडिल फिंगर से टाइपिंग की थी ना अभी दोनों हाथ से, और वैसे ही अब हमको रिंग फिंगर से करनी है, दोनों हाथ की रिंग फिंगर से। कैसे, एस ओ एन, एस आपको पता है ये वाली एस कहाँ से आता है, ये रिंग फिंगर से। एस ओ किससे आता है, ये वाली रिंग राइट हैंड की रिंग फिंगर से। लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर से क्या आता है, एस। राइट हैंड की रिंग फिंगर से क्या आता है, ओ, ठीक है। ये आप रख के देखिए ओ, ठीक है। और एन किससे आता है, फर्स्ट फिंगर से राइट की, ठीक है। तो याद रखें S O N space S O N। हाँ, आप पहले एक एक करके टाइप कर लें, नहीं साथ में बन रहा है सन की या किक डेट टाइप करते हो तो एक एक वर्ड भी आप टाइप कर सकते हैं, ठीक है। सन, ऐसे सन की प्रैक्टिस कर लो पहले पाँच मिनट, सन ये ठीक है, और स्पेस देना है आपको बीच में, S O N space S O N space S O N space. और की की फिर कैसे करेंगे, के ई वाई। के ये आपको पता है राइट हैंड की मिडिल फिंगर, ई आपको पता है लेफ्ट हैंड की मिडिल फिंगर से टॉप रो में है ना ई, और वाई भी आपको पता है राइट हैंड की फर्स्ट फिंगर, ठीक है। सन की, की ये देख K E Y, K E Y space K E Y space K E Y space K E Y space. अब दोनों को मिक्स करके आपको कैसे टाइपिंग करनी है, S O N K E Y, S O N K E Y, S O N K E Y, ये ऐसे। और इतनी ही स्पीड में जब तक ना आने लगे तब तक आप बिल्कुल भी आगे ना बढ़ें। यदि आपको बढ़िया टाइपिंग सीखनी है, एक लय में टाइपिंग सीखनी है, वीडियो को स्किप करने का कोई मतलब नहीं है, प्लीज़ मत करना, आप लोगों के अच्छे के लिए ही है, कोई आ, फालतू वीडियो नहीं है, है ना। तो आप बिल्कुल देखिए और अच्छे से टाइपिंग कीजिए। ये देखो, ठीक है, S O N K E Y, S O N K E Y, ऐसे जब आपकी स्पीड इतनी आ जाए तो आप नॉर्मली टाइपिंग करें। ये देखो S N K E Y, S O N K E Y, ठीक है, सन। एंड आपका किक डेड भी ऐसा ही हो, K I K D I D, K I K D I D. और सबसे अच्छी बात एक चीज़ मैं आपको बताती हूँ कि आप बोल बोल के टाइपिंग करें, तो उससे क्या होगा कि आपको बिल्कुल फिंगर याद हो जाएगी, बोलने से बिल्कुल याद होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। कोई परेशानी हो तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि यही आपकी फीस है। बिल्कुल पे आपको किसी भी चीज़ का नहीं करना है, केवल लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।